साल की शटे मेंने जून की शुर्वात हो चुकी है समहीने की दस तारीक मों लोग सुरी ग्रहन की फ़गोलिय घटना का गजारा देख सहेगी साल का ये दूसरा ग्रहन वल्याकार सुरी ग्रहन होगा जिसमें चंद्रमा की छाया सुरी पर इस दर्म पड़ेगी जिसके सुरी के बीच का भाग पूरी तरह ढग जाएगा लेकिन उसका बाहरी हिस्सा प्रकाश माण रहेगा इस सिती में सुरी के चारो तरम एक अंगूठी जैसी हाकरीती बनती भी प्रमी इसलिए इस सुरी ग्रहन को रिंग ओफ फायर के नाम से भी जाना जाता है 10 जून के सुरी ग्रहन से समवन्दित आई ये डिटेश जाते हैं ये साल का पहला सुरी ग्रहन है और दूसरा ग्रहन है इससे पहले शवबीस माई को चारो रहन लगा जना के आप सभी जाते हैं सुरी ग्रहन जेस्ट महीने के कृष्णपक्ष की अमावस्या को विष्णगरासी और म्रिगराशी नक्षक्र में लगने जा रहा है ये बल्याकार सुरी ग्रहन होगा जिसे रिंग ओफ फायर के नाम से भी जाना जाएगा इस ग्रहन में चाद्रवा सुरी के 97 परसेंट भागों निछाय सढ़ते हैं और चाद्रवा की चाया सुरी के केंद्र के साथ मिलकर सुरी के चारो तरफ एक वल्याकार आपरिती बनाएगी वल्याकार सुरी ग्रहन की सरवादी कलंबी अब दी तीर मिलेट और चौबालिस सकेंट की ओप वल्याकार सुरी ग्रहन कनादा, ग्रीन लैंड तथा रूस में दिखाई देगा वहीं उत्तर अमेरिका के अधिकांच जिस्तों, इरोप और उत्तर एशिया में आशिक सुरी ग्रहन दिखाई देगा पार्थ में इस सुरी ग्रहन को नहीं देखा जातेगा इसलिए इससा सूतस अप्ताल भी नहीं बनादाए